विबसाइट रमनावस.com पर भी आपको भी क्यूकार्स मिल जाते हैं और डिफिनेटली आप मेरी स्पीकिंग बूस्टर भी भाई कर सकते हैं प्लीज मेरी विबसाइट के इलावर मेरे कॉंटेंट को कहीं और मत फॉलू कीजिए और जहां पर भी वो कॉपीड कॉंटेंट आ आपको नजर आता है प्लीज वहां पर आप हाइलाइट कीजिए और दिस इस इस कॉंटेट आप रमन दीप सेंग नाट यॉर्स यहां मुझे उसके बारे में जरूर आप कंप्लेन यहां इनफॉर्म करें हाइट आपको जोग पसंद है क्यों नहीं पसंद होंगे हसना सबको अच्छा लगता है लेकर यही एग्जामिनर आप से पूछ ले टॉक दाट मेड यू लाफ तो अच्छे अच्छों की हंसी महीं पर रुख जाएगी। दर विखेंगे ट्रिक टू एंसर और एकदम से जोग माइन में आता नहीं है वेरे माइन में थाउजन्स अप सो गये लेकिन एकदम से कई जोग सुना समझ नहीं आएगा उस से बड़ी बात हिंदी में बोलने वाला हिंदी का जोग मजेदार बनाता है इंग्लेश पर उने जोग्स जै तुसी पाकिस्तानी पंजाबी नहीं सोने तशाइड मदल सब्सक्राइव फॉलो नहीं कर दे ओ प्लीस फॉलो करो आएंग्ध मेरे तुसी फैन है गेह मैं इन्ना बहुत बहुता फैन है माइ गड़नेस एना दे तुसी कूलर आली एपिसोड देख्यों इना दे तुसी फ्रूड आली एपिसोड देखना मोटर वाइक दी रपेर नहीं आपिसोड ने बंदास बहुत मज़ेदार ने लेकन अगर आपा कही के इना जोक स्नूम मैं ट्रांसलेट करके इंग्लिश प्रसेंट करांगा the humor would be lost if you be trying English joke to tell in Hindi or Punjabi the humor would be lost that means if you know a good joke in English only then you can present it well otherwise there are less chances that you would be presenting and translating it exactly and still keeping the punch line or the level of humor up to the mark up aap में से कितने है जो English jokes सुनते हैं और वो भी आपको यह भी बहुत बड़ी बात पता होनी चाहिए कि जोग जादा dirty jokes जादा funny होते हैं as compared to the clean jokes और clean jokes लड़कों के पास कम ही रहते हैं तो यहां पर भी एक बहुत बड़ी दिक्कत है वेल इन सभी चीजों को दूर करता हूँ आज के इस वीडियो के सेंपल एंसर में एंड आइवल मेक इड़ सुपर इजी फॉर यू एक चीज आप ध्यान में शायद रिखते नहीं है रपीट इड़ टाइम और गैन यह जो आयल्स के की बजाए कोई अगर फणी इंसीडेंट सुना देंगे एकुली गुड नू प्रॉब्लम एड़ तो यहां पर यही चीज मैंने की है कि मैं एक जोग सुनाने की बजाए एक फणी इंसीडेंट को इंट्रोड्यूस करूंगा और यह मेरा क्यू कार्ड जो आने वाले टाइम विभी कारेगा और इसके लिए जो आइडिया है वह बहुत ही सिंपल और फणी है कि आपके जो दोस्त हैं वह एक नमबर के कंजूस हैं कभी भी पैसा खर्चने का टाइम आता है तो वह कोई ना कोई एक्सक्यूस बहाना बना के निकल जाते हैं आपको हमेशा पेकरना पड इस आपके पैसे आपको वो देते ही नहीं है आप इस चीज़ से परिशान थे और जिस वज़े से आपने डिसाइड किया कि इनको मज़ा चखाना है एक दिन आपने कहा कि पार्टी है वही सब पहुंचा हो सब आ गए और आपने कहा कि जो दिल में आए मैन्यू में आप और की है आप चंपत और गर पर पहुंच कर आपने फोन अपना कर लिया स्विच आफ और अब आपके दोस्तों वहां पर फिर्स चुके थे अगले सिन आपको पता चला कि उनको जाडू मारना पड़ा या बरतन माजने पड़ा यह सारी चीज़ें अल बेला का भी है कैसा ही एपि उसको पेट दुखने ला देना और यह वो डांस करते करते अपनी चेर से गर जाए इतना भी ज़्यादा फनी मत रखिये कुछ के आपका खुद कहीं नहीं असी रुके वैल इसी जिस को अभी मैं प्रेजेंट करने जा रहा हूं वाज़ा सेंपल आंसर विडियू आपको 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 नजर आता है प्लीज वहां पर आप हाइलाइट कीजिए रह्म अधीप संह मुझे उसके वारे में जरूर आप कंटेन यां इन्फों करें तो आए स्थार्ट करते हैं आज के क्योंका संपलेंज का शैंपलेंट साउ I vividly remember that my cousin Simran was visiting us during summer holidays and one day we were sitting in a restaurant to enjoy some snacks. While having the food, he shared this funny incident with me. He said that he was having big trouble with his friends who are really very miser by nature. They are never willing to spend a penny and always make him to spend the money on their behalf. But they never ever pay him back in any circumstance. So Simran decided to teach his friends a lesson and for that one day he called and invited all his friends to reach a restaurant by 6 p.m. where he is going to throw a party. Actually, he pretended to throw a party but his intention was something else. Now, sharp at 6 p.m. all the friends arrived and this was the time when Simran said to all that you can order anything that you want from the menu. And in great, they order the most expensive food items in the menu and in fact ordered more than they could eat. My cousin was observing all this and when the food was served, he made an excuse to use the washrooms and from there he eloped and switched off his phone. Now, Simran's friends were trapped at this restaurant because they had no money to pay. The restaurant owner detained them and made them clean the restaurant and the dishes till midnight. They had a terrible experience at the restaurant but they were truly sorry for the behavior to Simran as well. Listening to this incident, I started laughing hysterically and everyone started staring at me in the restaurant. Somehow, I controlled my laughter that day but now every time I recall that incident, I start laughing again. Overall, it was one funny incident or a joke that I heard that made me laugh a lot. And that's it. I hope you comfortably and easily followed the cue card and now I request you to please, please hit the like button, share in the comment section that if you are liking my videos, your views and opinions about my cue card. And if you know any other new cue card, tell me in the comment section. This is very much all in this video dear friends. Bye-bye for now. If you are an Apple user, then download My Institute app and enter code IELTS, IELTS. On homepage, click on store and choose speaking booster. Click in buy now and pay online to unlock the book for next 6 months. And that's it. You are done. Happy buying.